आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है, यदि sin theta बराबर तीन sin theta plus दो अल्फ़ा है तो tan theta plus alpha plus दो tan alpha का मान किसके बराबर है? देखिए यहाँ पे हमें चार विकल्प भी दिए गए हैं। विकल्प ए हमारा क्या है? माइनस एक। विकल्प बी है हमारा शून्य, विकल्प सी है हमारा एक और अंतिम विकल्प डी हमारा दो। तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं और देखते हैं हमारा कौन सा विकल्प सही है। उसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर दिए गए समीकरण को सबसे पहले लिख लेते हैं। क्या दिया गया है हमें? यहाँ पर दिया गया है sin theta बराबर तीन sin theta plus दो अल्फा, ये दिया गया है। अब देखिए प्रश्न को आगे हल करने के लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पर दो सर्वसमिकाओं का उपयोग करेंगे। कौन सी? देखिए पहली साइन ए प्लस बी किसके बराबर होता है? साइन ए प्लस बी बराबर होता है sine A into cos B plus cos A into sine B के बराबर। और देखिए दूसरी कौन सी सर्वसमिका का उपयोग करेंगे, साइन ए माइनस बी। तो साइन ए माइनस बी किसके बराबर होता है? साइन ए माइनस बी बराबर होता है sine A into cos B minus cos A into sine B, cos A into sine B. तो, तो देखिए अब क्या करेंगे, दिए गए समीकरण को हम देखिए यहाँ पर किस प्रकार लिखते हैं। sin theta को क्या लिखेंगे, हम इसको लिखेंगे sine theta plus alpha minus alpha. तो देखिए अल्फा जोड़ने और घटाने पर यहाँ पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसी प्रकार देखिए तीन sin theta plus दो अल्फा को क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे इसको theta plus alpha plus alpha. तो देखिए दो अल्फा को तोड़कर हमने यहाँ पर अल्फा प्लस अल्फा में लिख लिया है। तो देखिए यहाँ पर हम sine theta plus alpha minus alpha में यहाँ पर साइन ए माइनस बी वाली सर्वसमिका का उपयोग करेंगे। यहाँ पर देखिए थीटा प्लस अल्फा को क्या मानेंगे, ए, और अल्फा को यहाँ पर बी मान लेंगे। इसी प्रकार यहाँ पर साइन ए प्लस बी वाली सर्वसमिका का उपयोग करेंगे। तो यहाँ पर थीटा प्लस अल्फा को ए मान लेंगे और अल्फा को यहाँ पर मान लेंगे बी। तो देखिए हमें क्या मिलेगा अगले स्टेप में, हम यहाँ पर लिख सकते हैं sine theta plus alpha into cos alpha plus minus आएगा, देखिए यहाँ पर minus cos theta plus alpha into sine alpha बराबर। यहाँ पर देखिए साथ में हम क्या करेंगे, सर्वसमिका का उपयोग करेंगे और तीन से गुणा भी कर देंगे तो क्या आएगा, तीन into sine theta plus alpha into cos alpha plus तीन into cos theta plus alpha cos theta plus alpha into sine alpha. देखिए आ गया हमारे पास। अब देखिए यहाँ पर दाएं पक्ष में हमारे पास क्या है, sine theta plus alpha into cos alpha और दाएं पक्ष में है तीन sine theta plus alpha into cos alpha. तो हम क्या करेंगे, तीन sine theta plus alpha cos alpha को ले आएंगे बाएं पक्ष में, तो हमें क्या मिलेगा, माइनस का दो sin theta plus alpha into cos alpha, ये आ गया हमारे पास। अब देखिए क्या करेंगे, minus cos theta plus alpha into sine alpha को ले जाएँगे दाएँ पक्ष में, तो हमें क्या मिलेगा, प्लस का चार into cos theta plus alpha into sine alpha, ये आ गया हमारे पास। तो देखिए अब अगले स्टेप में क्या करेंगे, हम यहाँ पर इस समीकरण में cos theta plus alpha into sine alpha से भाग दे देंगे। तो देखिए हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर आ जाएगा माइनस का दो, यहाँ पे आ जाएगा sine theta plus alpha into cos alpha बटा बटा देखिए क्या आ जाएगा, cos theta plus alpha into sine alpha, ये आ गया हमारे पास। बराबर यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ पर भाग देंगे तो यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा चार। अब देखिए क्या करेंगे अगले स्टेप में, sin theta plus alpha बटा कॉस थीटा प्लस अल्फा, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा tan theta plus alpha, ये बन गया। और देखिए कॉस अल्फा बटा साइन अल्फा, ये क्या बन जाएगा, कॉट अल्फा, तो यहाँ पर लिखेंगे कॉट अल्फा, और इस माइनस दो को ले जाएँगे कहाँ पर, दाएँ पक्ष में, तो हमारे पास क्या आ जाएगा चार बटा माइनस दो यानी माइनस का दो, ये आ गया हमारे पास। अब देखिए हम कॉट अल्फा को क्या लिख सकते हैं, एक बटा टेन अल्फा, तो क्या लिखेंगे अगले स्टेप में, tan theta plus alpha into क्या लिखेंगे, कॉट अल्फा को एक बटा टेन अल्फा ये लिख सकते हैं, बराबर माइनस दो। अब क्या करेंगे, टेन अल्फा को ले जाएँगे दाएँ पक्ष में, तो क्या मिलेगा हमें, tan theta plus alpha बराबर माइनस का दो टेन अल्फा, ये आ गया हमारे पास। अब माइनस दो टेन अल्फा को ले जाएँगे बाएँ पक्ष में, तो हमें क्या मिलेगा, tan theta plus alpha plus का दो टेन अल्फा बराबर हमें क्या मिलेगा, शून्य। तो यहाँ से देखिए हमारे पास tan theta plus alpha plus दो टेन अल्फा बराबर इसका मान क्या है हमारे पास, शून्य। और यही हमें इसका मान ज्ञात करना, तो अब देखते हैं हमारा उत्तर कौन से विकल्प से मैच करता है। तो यहाँ पर देखिए हमारा उत्तर विकल्प बी से मैच करता है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।